देखिए, चार साल से पीटीआई और डीपीई प्रमोशन लटकी हुई है, पीटीआई की भर्ती लटकी हुई है और इसके अतिरिक्त डीपीई की प्रमोशन लटकी हुई है और इस वजह से संगठन काफ़ी ज़्यादा नाराज़ चल रहा है। संगठन की ओर से आरोप ये लगाया जा रहा है कि जो एडवोकेट जनरल है वो सही से अपना काम नहीं कर रहे हैं, सही से पक्ष नहीं रख पा रहे हैं कोर्ट में। इसलिए इस पूरे मामले में अब मुख्यमंत्री सुक्खू को, शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर को हस्तक्षेप करना चाहिए। पिछले साल से लेकर अभी तक एक भी हियरिंग दोनों मामलों में नहीं हो पाई है, जिस वजह से ना तो डीपीई की प्रमोशन हो पा रही है। पंद्रह पंद्रह साल की सेवाएँ देने के बावजूद भी प्रमोशन से इन्हें वंचित रहना पड़ रहा है, ये रिटायर हो रहे हैं। दूसरी ओर जो पीटीआई है ये भर्ती ही नहीं हो पा रही है। सरकारी स्कूलों में सैकड़ों पद खाली चल रहे हैं, बच्चों को भी शारीरिक शिक्षा से वंचित रहना पड़ रहा है, ना भर्ती हो रही है ना प्रमोशन हो रही है और होगी भी कैसे जब पिछले चार सालों से ये मामला यूँ के यूँ ही लटका हुआ है और एडवोकेट जनरल इस पूरे मामले में कोई पक्ष इनकी तरफ से रख नहीं रहे हैं। तो ये बेरोजगार संगठन है, इसमें कुछ एक ऐसे भी लोग हैं जो भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं और कुछ वो डीपीई भी है जो अपनी प्रमोशन को लेकर इंतज़ार में बने हुए हैं। तो मांग इन्होंने उठाई है, एक तरह से ये संयुक्त संगठन है इनका, इसमें कुछ बेरोजगार भी हैं और कुछ वो शिक्षक भी हैं जो डीपीई के तौर पर अपनी सेवाएं दे रहे हैं लेकिन प्रमोट अभी तक नहीं हो पाए हैं। तो अभी स्टे लगा हुआ है पिछले चार सालों से इस प्रमोशन पर भी और पीटीआई भर्ती पर भी, लेकिन अब कुछ होता है इसके बाद या नहीं देखना होगा, क्योंकि शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर से और मुख्यमंत्री सुक्खू से इस पूरे मामले में गुहार लगा दी गई है। दरअसल ये जो पीटीआई भर्ती केस है इसकी सुनवाई अगले माह तेरह अगस्त को होने वाली है, तो तब तक का इंतज़ार भी ये करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हर बार हो कुछ नहीं रहा है, पक्ष सही से नहीं रखा जा रहा है, ये शिकायत बार बार इन शिक्षकों की ओर से हो रही है। देखिए, केंद्र सरकार के बजट को लेकर भी शेड्यूल जारी हो गया है। 22 जुलाई से ये 12 अगस्त तक संसद का बजट सत्र चलेगा। इसमें 23 जुलाई को बजट पेश होगा। इस बजट से हिमाचल सरकार को भी कई उम्मीदें हैं, क्योंकि देखिए नौकरी पेशे से संबंधित कई लोगों को इनकम टैक्स से यहाँ छूट दी जा सकती है, इस तरह की उम्मीद अभी जताई जा रही है। लेकिन देखना होगा क्या कुछ होता है। और दूसरी ओर यहाँ से जो उद्योग मंत्री हर्षवर्धन चौहान गए थे इससे पहले बजट के रिगार्डिंग मीटिंग के लिए, तो सात नई मांगे केंद्र के समक्ष रखी गई हैं। सात तरह की नई मांगे हैं जिसमें कुछ एक विकासात्मक कार्यों को लेकर भी मांग उठाई गई है। बजट को लेकर भी खैर काफ़ी ज़्यादा उम्मीद अभी जताई जा रही है राज्य सरकार की ओर से, केंद्र से। देखिए, कुछ एक ऐसे अफसर हैं जिन्हें जेल जाने की नौबत अब आ गई है। आखिरकार ये मामला क्या है पूरा आपको बता देते हैं। ये पेंशन रिवीजन को लेकर मामला हाईकोर्ट में चल रहा था और हाईकोर्ट ने अधिकारियों को लताड़ लगा दी है। इसमें सिर्फ शिक्षा सचिव नहीं बल्कि शिक्षा निदेशक और डेप्यूटी डायरेक्टर भी हैं। ये गैर मौजूद रहे हैं पेशी के दौरान, ना ही पेशी से छूट के लिए इनकी ओर से कोई एप्लीकेशन दी गई और इस पूरे मामले में जो जजमेंट दी गई थी हाई कोर्ट की ओर से वो भी लागू नहीं की गई है, जिस वजह से हाई कोर्ट अब सख्त होने जा रहा है और यहाँ इन्हें सरेंडर करने के लिए कह दिया गया है। दस जुलाई को हाई कोर्ट में आकर इन्हें खुद को सरेंडर करना होगा ताकि सिविल कारावास में इन्हें भेजा जा सके। ये एक बड़ी बात है कि कारावास में भेजने की बात अधिकारियों को हो रही है और इतना ही नहीं, इस पूरे मामले पर मुख्य सचिव प्रबोध सक्सेना को निर्देश जारी कर दिए गए हैं हाईकोर्ट की ओर से कि जब ये कारावास में होंगे तो उस दौरान निर्वाह भत्ता यानी सब्सिडेंस अलाउंस देने की व्यवस्था भी इनके लिए की जाए। ये पूरा मामला क्या है, देखिए लक्ष्मण दास बनाम हिमाचल सरकार, ये केस हाईकोर्ट में चल रहा था और जैसा कि हमने कहा पेंशन रिवीजन से जुड़ा ये पूरा मामला था, लेकिन इससे पहले जितनी भी हेयरिंग हुई अधिकारियों की ओर से लापरवाही बरती गई, ना तो वो पेशी के दौरान मौजूद रहे, ना ही उन्होंने पेशी से छूट के लिए कोई एप्लीकेशन दी, ना ही जजमेंट को लागू किया, पूरी तरह से जजमेंट को लागू नहीं किया गया है, जिस वजह से हाईकोर्ट ने सख्त रुख अपनाया है। 10 जुलाई को इन अधिकारियों को कोर्ट में आने के लिए कहा है, ये खुद को सरेंडर करेंगे और उसके बाद सिविल कारावास इन्हें भेजा जा सके, इसकी व्यवस्था भी अब हाई कोर्ट ने आगे अधिकारियों को करने के लिए कह दिया है। ये बड़ी बात है, इसमें शिक्षा सचिव भी हैं, शिक्षा निदेशक भी हैं और डेप्यूटी डायरेक्टर भी हैं। और ये भी अब कोर्ट ने कहा है कि अपनी जजमेंट को लागू करवाने के लिए कोर्ट को सख्त रुख अपनाना पड़ रहा है, बलवतापूर्वक यहाँ कदम उठाने के लिए हाई कोर्ट विवश हो रहा है। तो ये बलपूर्वक कदम आखिरकार उठाना क्यों पड़ा, नौबत यहाँ तक क्यों पहुंची? एक ही बात है कि देखिए अधिकारियों की ओर से लापरवाही बरती गई है। जब कोर्ट की ओर से कोई जजमेंट सामने आती है तो उसे लागू करवाना बेहद ज़रूरी होता है, लेकिन बार बार इसमें कोताही बरती गई, जिस वजह से अब बड़े अधिकारियों को सिविल कारावास में भेजने की बात हो रही है। और इसके लिए सभी व्यवस्था करने के निर्देश भी जैसा कि देखा जा सकता है मुख्य सचिव को दे दिए गए हैं। उन्हें कहा गया है कि निर्वाह भत्ता यानी कि सब्सिडेंस अलाउंस देने की व्यवस्था भी कारावास में इनके लिए हो जाएगी, क्योंकि फिर सैलरी बंद होगी, यही अलाउंस इन अधिकारियों को दिया जाएगा। लेकिन अभी 10 जुलाई को बुलाया गया है, हो सकता है कोई और मोड़ अब इस पूरी कहानी में आ जाए, क्योंकि तीन बड़े अधिकारी हैं, एकदम से सिविल कारावास भेजना चौंकाने वाली एक तरह से बात है। तो अब ये आने वाले समय में इस मामले में क्या कुछ होता है ये हम देखने वाले हैं। देखिए, कर्मचारी और पेंशनर्स को एरियर से संबंधित आदेश भी कोर्ट की ओर से जारी हो गए हैं। ये भी एक हालांकि इंडिविजुअल केस है, लेकिन इसमें स्पष्ट कर दिया गया है हाई कोर्ट की ओर से आ, सरकार को कि जल्द से जल्द जजमेंट को लागू किया जाए। तीन सप्ताह का समय दिया गया है संबंधित केस के, के पेंशनर को एरियर देने पर। तीन सप्ताह के भीतर उसे ये लाभ देना होगा एरियर का। एक जनवरी 2016 से 30 अप्रैल 2000 तक का वेतन और पेंशन का एरियर छः फीसदी ब्याज के सहित अदा करने के आदेश जारी हो गए हैं। दरअसल इस पूरे मामले में राज्य सरकार की ओर से तर्क ये दिया गया था कि अभी कमजोर आर्थिक स्थिति चल रही है, जिस वजह से एरियर का भुगतान नहीं हो हो रहा है पेंशनर्स को भी और कर्मचारियों को भी। हालांकि इंडिविजुअली ये एक पेंशनर की ओर से वहां पर केस लड़ा जा रहा है, लेकिन तर्क जो राज्य सरकार की ओर से आया था कि अभी कमजोर आर्थिक स्थिति है सरकार की, तो इस वजह से भुगतान नहीं हो पा रहा है, इस तर्क को हाईकोर्ट ने पूरी तरह से खारिज कर दिया है। अब अगर एक केस में, जो कि केस देखिए कौन सा है, ये राज्य सचिवालय के retired section officer Surendra Singh Rana बनाम हिमाचल सरकार मामले में जानकारी सामने आई है। और अब यहाँ हाईकोर्ट की ओर से स्पष्ट ये कर दिया गया है जो कर्मचारियों का हक है जल्दी से जल्दी इन्हें मिलना चाहिए।
इस केस में भी ये जो retired section officer Surendra Singh Rana हैं, इन्हें तीन सप्ताह के भीतर लाभ देने के लिए कह दिया गया है। सभी कर्मचारी और पेंशनर्स अपने एरियर के इंतजार में हैं और अगर एक इंडिविजुअल केस में इस तरह का फैसला हाई कोर्ट सुना देता है तो वो कहीं ना कहीं बाद में सब पर लागू करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो ये सभी कर्मचारियों से जुड़ी भी एक अपडेट हम कह सकते हैं। इंडिविजुअली किसी ने अपना केस लड़ा है और तीन सप्ताह के भीतर उसे लाभ देने के लिए कह दिया गया है। ये तर्क यहाँ नहीं चल रहा है सरकार का कि कमज़ोर आर्थिक स्थिति चल रही है। इस तर्क को तो पूरी तरह से हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया है। अब आना चाहेंगे अट्ठाईस हज़ार नौकरियों पर। पिछले कल मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने एक बड़ा बयान दे दिया है कि अट्ठाईस हज़ार नौकरियां युवाओं को दी गई है, जिसके बाद इस स्टेटमेंट को काफ़ी ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है। युवा पूछ रहे हैं कि आखिरकार कहाँ है वो अट्ठाईस हज़ार नौकरी और किन लोगों को दी गई है, ज़रा उन्हें भी जानकारी दी जाए। अभी इतना ही हुआ था कि इस बीच भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल की स्टेटमेंट भी सामने आ गई है, जिनका कहना है कि अट्ठाईस हज़ार तो क्या अट्ठाईस सौ नौकरियां भी नहीं दी गई हैं और एक लाख नौकरियां देने का इन्होंने वायदा किया था, लेकिन हो कुछ नहीं रहा है। सिर्फ अपने चहेतों को और वो भी आउटसोर्स पर नौकरी देने का काम ये सरकार कर रही है, बाकी युवाओं पर कोई सोच विचार नहीं है। अब दूसरी ओर बैच वाइज भर्तियों पर आएँ तो देखिए काउंसलिंग तक हो चुकी है, सभी प्रक्रियाएं हो गई हैं, सिर्फ नियुक्ति देना भी जहां शेष रह रहा है वहां भी लेट लतीफ़ी बरती जा रही है। कमीशन आधार पर तो वैसे ही भर्तियां नहीं हो रही हैं। एक पुलिस भर्ती होने वाली थी, इसे लेकर भी शेड्यूल तय नहीं हो पा रहा है और इसलिए नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पुलिस मुख्यालय की ओर से अभी तक जवाब नहीं दिया गया है लोक सेवा आयोग को जिला कैडर को लेकर जो उसमें सवाल पूछा गया था। तो तमाम भर्तियां हैं, इन्हें लेकर सवाल कई किए जा रहे हैं, लेकिन शुरुआत अभी तक हो नहीं पाई है। ये विपक्ष की ओर से बार बार यहाँ बात कही जा रही है, युवा भी इसी तरह का सवाल कर रहे हैं। सरकारी क्षेत्र में रोजगार देने की बात देखिए एक ही हुई थी, वो पुलिस भर्ती थी, एक हज़ार दो सौ छब्बीस के करीब इसमें पद भरे जाने थे, लेकिन शुरुआत इसकी भी नहीं हो पा रही है। सवाल का जवाब नहीं दिया, यही पेज फंसा हुआ है। आखिरकार ये पुलिस मुख्यालय की ओर से जवाब कब जाएगा, कब तिथि निर्धारित की जाएगी भर्ती परीक्षा के लिए, ये कहना और समझना भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो गया है। देखिए एक जानकारी हम आपको और दे देते हैं, ये himachal pradesh विश्वविद्यालय की ओर से रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है। बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशंस यानी कि बीसीए में फोर्थ सेमेस्टर का, इसमें जो total number of students appear हुए थे एक हज़ार तीन सौ चौवन हैं और जो पास हुए हैं उनकी संख्या आठ सौ चार है। इसी तरह से bachelor of business administration BBA six semester का भी रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। इसमें total number of students appear जो हुए वो एक हज़ार अठानवे हैं और आठ सौ सतासी इसमें पास हुए हैं। तो ये जानकारी हम आप।